हलों एवरिवान वॉम वल्कम तू माय चैनल तो आज आज आप सोच रहे हूंगे कि मैं आपको चपल क्यों दिखा रहे हूं तो यह आपको वीडियो के एंड में पता चलेगा तो उससे पहले देख लेते हैं हमको क्या-क्या करना है और क्या-क्या चीजे लेनी है सबसे पहले गाइस हमको candle wax चाहिए अगर आपके पास खुली wax हो तो आप वो भी ले सकते हैं देन हमें उसको कर लेना है मैं गाइस में पास तो दिवाली की बचे हुई candle सी तो मैंने उनी को use किया है गाइस उसमें से जो thread बचे दे हुँ मैंने बाहर निकाल ली है गाइस हमें लेनी है कांच की bottle और पिखली हुई wax हमें फटा फचे bottle पर डालनी है गाइस बहुत सारी layers बना देनी है wax की bottle के ऊपर गाइस यह idea था मेरी grandmother का maternal grandmother का और सारा काम इसमें उन्होंने ही किया है तो गाइस उनके लिए एक लाइक कमेंट शेर और सब्सक्राइब जरूर बनता है प्लीज और या गाइस अब इस पर हम डालते जा रहे हैं तब तक हमें डालते ही जाना है जब तक कोई प्रॉपर रिजल्ट नहीं आता और या फिर आप कह सकते हैं जब तक वो मोटे नहीं हो जाते हैं जब गईस पर्ल्स भी दिखे हूंगे मैंने रिखाये थे तो गाइस हम पर लास्ट में लगानेवाले जब ही थोड़ी थूड़ी थिक हो जाएगी जाया दीक हो जार जाने है आपको घपन दिख रहा होगा जो आया है काइंड ओफ चेक पाटर नीचे की कुछ ना कुछ ऐसे पैटर्न्स अपने आप आते रहेंगी और रिजल्ट इसका बड़ा कूल होने वाला है और वो चपल यासरत ना गाईज वो चपल इससे हम कोनलेट कहने वाले है गाईज यह थोड़ी मैसी हो गई थी पिकर हमने फैन चलाया था जिससे बॉटल पे वाक्स पिक लाइटी वाक्स भी थोड़ी सूखनी चाली हो गई थी तो इसलिए थोड़ा मैसी ज़रूर रहेगा आप जैसे मैंने नीचे पुरानी लखनी की प्लेत ली हुई है और जिस बरतन में मैंने इसको गरम किया वह बहुत पुराना है गाईज अब देख सकते हैं कि बहु और वाइट नहीं मिली वाक्स अगर आपके पास लाइक रेड है तो आप उस पे ग्रीन वाइट करके क्रिसमस के लिए बना सकते हैं कभी भी आप बना सकते हैं खैर यह बढ़ी सुदगर लगती है गाईज इस लाइक अमेजिंग अभी आप देखिये रियल आउटकम तो ग क्वेट आये और मेरी ब्रदर के चैनल को भी सब्सक्राइब करे तंक्यू गाइज अथि इस अल फोर टोड़ेर अपी अगाज़ आप गाईज